नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
cm Hemant ने दी मजदूरों को बधाई, कहा वीर श्रमिक चला रहे हैं देश की अर्थव्यवस्था का पहिया। आज मजदूरों का दिन है और पूरी दुनिया में मई दिवस मनाया जा रहा है। ऐसे में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सभी मजदूरों को श्रमिक दिवस की बधाई दी है। सीएम ने ट्वीट किया, देश विदेश का दूरस्थ स्थान हो या फिर कोई गांव या शहर, हमारे वीर श्रमिक अपनी मेहनत, लगन और शक्ति से देश की अर्थव्यवस्था का पहिया चला रहे हैं। सीएम ने आगे लिखा, कोरोना काल में श्रमिकों की विकट समस्याओं को देख पूरा देश स्तब्ध रह गया था। आज Jharkhand सरकार द्वारा राज्य के श्रमिक भाई बहन और परिवार को हर संभव सहायता प्रदान दी जा रही है। राज्य के सभी मेहनत कष्ट श्रमिक हमारे प्राथमिकता में है। विश्व श्रमिक दिवस के अवसर पर श्रम जीवन और श्रम शक्ति को अनेकों अनेक शुभकामनाएं और जोहार। देश विदेश का दूरस्थ स्थान हो या फिर कोई गांव या शहर, हमारे वीर श्रमिक अपनी मेहनत, लगन और शक्ति से देश की अर्थव्यवस्था का पहिया चला रहे हैं। Jharkhand में कोरोना के इक्कीस नए मामले। Jharkhand में कोरोना के तेजी से बढ़ते नए मामले में थोड़ी कमी आई है। 24 घंटे में राज्य में इक्कीस नए मामले मिले हैं। हालांकि राज्य में अभी भी कुल एक्टिव केस की संख्या 480 है। Jharkhand के स्वास्थ्य विभाग की ओर से रविवार रात जारी आंकड़ों के मुताबिक 24 घंटे में राज्य में कोरोना के इक्कीस नए मामले की पुष्टि हुई। हालांकि अच्छी खबर यह है कि 24 घंटे के अंदर 17 लोग कोरोना से रिकवर भी हुए हैं, जिसके बाद अब राज्य में कोरोना के कुल 480 एक्टिव मामले हैं। बता दें, Jharkhand में 24 घंटे में जिन जिलों में कोरोना के नए मामले की पुष्टि हुई है उनमें पूर्वी सिंहभूम, Ranchi और रामगढ़ जिला शामिल है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के मुताबिक पूर्वी सिंहभूम में 15, Ranchi में 5 और रामगढ़ में एक कोरोना मामले की पुष्टि हुई है। हजारीबाग के चार सरकारी स्कूलों में निजी स्कूलों की तरह होगी पढ़ाई। हजारीबाग जिले के चार सरकारी स्कूलों में अब निजी स्कूलों की तरह पढ़ाई होगी। इसको लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जिले में चार उत्कृष्ट स्कूल भवन का उद्घाटन सह नामांकन प्रक्रिया का शुभारंभ मंगलवार 2 मई 2023 को मुख्यमंत्री Ranchi से ऑनलाइन करेंगे। इसके साथ ही इन चारों स्कूलों में निजी स्कूलों की तरह सीबीएसई पाठ्यक्रम के आधार पर पढ़ाई होगी। बता दें, plus two government girl school सभागार में शिक्षा विभाग के अधिकारी मुख्यमंत्री कार्यालय से जुड़ेंगे। शहर के प्लस टू जिला school, plus two government girl school, Barhi अनुमंडल में मॉडल स्कूल एवं चुरचू प्रखंड में कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय उत्कृष्ट स्कूल घोषित हैं। अब इन स्कूलों में निजी विद्यालयों की तरह सीबीएसई आधारित विद्यार्थी पढ़ाई करेंगे। बता दें, वर्ष 2021 में उत्कृष्ट स्कूल बनाने के बाद दो वर्षों में रख रखाव, बेहतर क्लासरूम, लाइब्रेरी, शिक्षक सदन, हॉल, प्राचार्य भवन, अन्य कई विकास कार्य चालू स्कूल में किए गए हैं।
गुमला में कीटनाशक दवाई खाने से दो लोगों की मौत। गुमला में दो लोगों की मौत कीटनाशक खाने से हो गई है। दोनों का इलाज सदर अस्पताल में चल रहा था। मृतकों में कोइनजारा निवासी सह पूर्व होमगार्ड जवान रामपाल महतो पचपन वर्षीय व अरमई महुआ टोली निवासी कमला देवी पचपन वर्षीय हैं। घटना की सूचना पाकर पुलिस घटनास्थल पर पहुँची और शव का पोस्टमार्टम कर परिजनों को सौंप दिया। घटना के संबंध में पूर्व होमगार्ड जवान की पुत्री सुलेखा कुमारी ने बताया है कि उसके छोटे भाई बसंत महतो की मानसिक स्थिति खराब है। उसके पिता ने उनकी काफ़ी इलाज कराई, लेकिन वह ठीक नहीं हो पाया, जिससे वे चिंतित थे। उसके बाद उन्होंने कीटनाशक दवाई का सेवन कर लिया, जिससे वह गंभीर हो गए। आनन फानन में हम लोगों ने उन्हें सदर अस्पताल गुमला भर्ती कराया, जहां आज उनकी मौत हो गई। दूसरी घटना अरमई महुआ टोली की है। Jharkhand जगुआर के पुलिसकर्मियों को मिलेगा 50 प्रतिशत एसटीएफ भत्ता। Jharkhand जगुआर के पुलिसकर्मियों को दिए जाने वाला 50 प्रतिशत एसटीएफ भत्ता का लाभ अब फिर से मिलेगा, यह आदेश Jharkhand हाई कोर्ट ने दिया है। दरअसल Jharkhand जगुआर के पुलिसकर्मियों को मिलने वाले एसटीएफ भत्ता पर वर्ष 2019 में रोक लगा दी गई थी, जिसके बाद दुबराज हेम्ब्रम एवं एनी के द्वारा सरकार के आदेश को हाई कोर्ट में चुनौती दी गई थी। सुनवाई के दौरान एकल पीठ ने सरकार को एसटीएफ भत्ता देने का आदेश पारित किया था, जिसके खिलाफ सरकार की ओर से एलपीए दाखिल की गई, जिस पर सोमवार को हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र की बेंच में सुनवाई हुई। सभी पक्षों को सुनने के बाद अदालत ने एकल पीठ के आदेश को बरकरार रखते हुए सरकार की अपील खारिज कर दी। प्रतिवादियों की ओर से अधिवक्ता दिवाकर उपाध्याय और अधिवक्ता रोहन मजमूदार ने अदालत के सामने पक्ष रखा। Jharkhand में कमर्शियल गैस सिलेंडर एक सौ इकहत्तर रुपया सस्ता। कमर्शियल सिलेंडर की कीमतों में एक सौ इकहत्तर रुपये प्रति सिलेंडर की कटौती की गई है। गैस कंपनियों ने 1 मई से कीमतों में एक सौ इकहत्तर रुपये प्रति सिलेंडर कम कर दिए हैं। इसके साथ ही अब Jharkhand में उन्नीस किलो वाले सिलेंडर के दाम दो हज़ार ग्यारह रुपया पचास पैसा हो गए। बता दें, इससे पहले इक्कीस सौ बयासी रुपया पचास पैसा प्रति सिलेंडर थे। हालांकि चौदह किलो दो सौ वाले घरेलू सिलेंडर की कीमतों में कोई बदलाव नहीं किया गया है। यह ग्यारह सौ साठ रुपया पचास पैसे प्रति सिलेंडर ही मिलेगा। दो लाख का इनामी पीएलएफआई उग्रवादी सुखराम गुड़िया गिरफ्तार। दो लाख का इनामी उग्रवादी और पीएलएफआई संगठन का जोनल कमांडर सुखराम गुड़िया पुलिस की गिरफ्त में है। मिली सूचना के मुताबिक आज ही पुलिस ने उसे तपकारा से गिरफ्तार किया है। बीते एक दशक से Ranchi के आसपास रनिया, तोरपा और तपकारा में दहशत का पर्याय बने सुखराम गुड़िया की गिरफ्तारी से पीएलएफआई को तगड़ा झटका लगा है। पुलिस ने उसे तब गिरफ्तार किया जब वह तपकारा में एक पानी टंकी निर्माण कार्य की जगह पर आकर कर्मियों के साथ मारपीट कर रहा था। किसी ने पुलिस को इसकी सूचना दे दी। मुठभेड़ में मारे गए कुख्यात उग्रवादी जीदन गुड़िया के राइट हैंड रहे सुखराम गुड़िया की गिरफ्तारी संगठन के लिए बहुत बड़ा झटका है, पुलिस के लिए बड़ी कामयाबी है।
10 मई से चलेगी Ranchi Patna Vande Bharat train. Ranchi Patna Vande Bharat express train 10 मई से चलेगी। औसतन 12 घंटे में तय होने वाला सफर अब महज छः घंटे में तय हो जाएगा। अधिकारियों का मानना है कि यदि किसी भी प्रकार की तकनीकी खामी नहीं आई तो ट्रेन का परिचालन 100 फीसदी दस मई से शुरू हो जाएगा। बता दें कि Ranchi पटना वंदे भारत ट्रेन के परिचालन से इस रूट पर नियमित यात्रा करने वाले यात्रियों को काफ़ी राहत मिलेगी। Ranchi पटना के साथ साथ हावड़ा भुवनेश्वर रूट पर भी वंदे भारत ट्रेन का परिचालन शुरू करने की तैयारी है। Ranchi रेल डिवीजन को निर्देश दिया गया है कि तैयारियों का जायजा ले। प्रधानमंत्री खुद इन रूट पर वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे। मंत्री बन्ना गुप्ता पर सरजू राय ने लगाए आरोप। Jharkhand की सियासत ने पिछले कुछ दिनों में क्या क्या नहीं देखा है। बता दें, मामला स्वास्थ्य मंत्री के कथित अश्लील वीडियो से शुरू हुआ है और डीएनए जांच की मांग से होता हुआ अवैध हथियार तक आ पहुंचा है। दरअसल अब स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता पर आरोप लगा है कि उनके पास अवैध हथियार भी है। पहले तो पूर्वी जमशेदपुर से निर्दलीय विधायक सरजू राय ने आरोप लगाया कि स्वास्थ्य मंत्री के पास प्रतिबंधित ग्लोक पिस्टल है। वहीं अब बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि यदि स्वास्थ्य मंत्री के पास वाकई प्रतिबंधित हथियार है तो उन्हें यह पुलिस मालखाने में जमा करना चाहिए और शिकायत दर्ज करानी चाहिए। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि ऐसा नहीं करने से गलत संदेश जाएगा। एयर एम्बुलेंस से तिहत्तर वर्षीय बुजुर्ग को किया गया एयरलिफ्ट। रामगढ़ के रहने वाले तिहत्तर वर्षीय वृद्ध ने Jharkhand में शुरू किए गए एयर एम्बुलेंस सुविधा का लाभ उठाया है। इस दौरान उनके परिजनों ने सरकार का आभार जताया। बता दें, Jharkhand सरकार द्वारा शुरू किए गए एयर एम्बुलेंस सुविधा का लाभ अब राज्यवासियों को मिलने लगा है। रविवार को रामगढ़ जिले के कुंज बिहारी राय ने एयर एम्बुलेंस का लाभ उठाया। जानकारी के अनुसार तिहत्तर वर्षीय कुंज बिहारी राय दिल के भी मरीज हैं। रविवार को उनकी तबीयत अचानक खराब हो गई, जिसके बाद उनके परिजनों ने एयर एम्बुलेंस के लिए आवेदन दिया। आवेदन मिलते ही राज्य नगर विमानन की तरफ से तुरंत ही मरीज को एयर एम्बुलेंस सेवा मुहैया करा दी गई। एयर एम्बुलेंस सेवा की सुविधा मिलने के बाद मरीज के परिजनों ने सरकार के इस प्रयास की सराहना की। साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का आभार भी जताया है। निजी कंपनियों में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण का मामला। Jharkhand विधानसभा की विशेष समिति की बैठक हुई, जिसमें निजी कंपनियों में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण स्थानीय लोगों को देने की नीति पर चर्चा की गई। बता दें, Jharkhand सरकार के नए नियम के मुताबिक राज्य में संचालित निजी कंपनियों में पचहत्तर प्रतिशत पद स्थानीय को देना है। इससे संबंधित नीति के अनुपालन के मद्देनजर विधानसभा की विशेष समिति ने अलग अलग विभागों के प्रमुख अधिकारियों के अलावा निजी क्षेत्र के प्रतिनिधियों से बातचीत की। विशेष समिति की बैठक की अध्यक्षता विधायक नलिन सोरेन ने की है। विधायक प्रदीप यादव भी इस बैठक में मौजूद थे। उन्होंने बैठक के बाद कहा है कि राज्य सरकार की नीति को अंगीकार करना जरूरी है। इसको लेकर विशेष समिति जिलों का दौरा कर रही है। सभी स्थानों से बेहतर रिस्पांस मिले हैं। इससे स्थानीय को रोजगार मिलने की दिशा में कार्य होगा, जिससे सभी लाभान्वित होंगे।
JSSC ने छियालीस सौ अड़तालीस आवेदन किए रद्द। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने राजेंद्र आयुर्विज्ञान संस्थान रिम्स में तृतीय श्रेणी के पदों पर नियुक्ति के लिए आयोजित होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल होने के लिए आए ऑनलाइन आवेदनों में से छियालीस सौ अड़तालीस आवेदन रद्द कर दिए हैं। रद्द किए गए आवेदनों में पैंतालीस सौ चार अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन के प्रारंभिक चरण को पूरा नहीं किया गया तथा परीक्षा शुल्क का भुगतान भी नहीं किया गया था। वहीं एक सौ चौवालीस अभ्यर्थियों द्वारा परीक्षा शुल्क भुगतान करने के बाद अपनी फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड नहीं किया गया। आयोग ने इन सभी अभ्यर्थियों की सूची अपनी वेबसाइट पर जारी कर दी है। Jharkhand में राज्य स्तरीय हज प्रशिक्षण तीन मई से शुरू। Jharkhand में राज्य स्तरीय हज प्रशिक्षण शिविर दस मई को Ranchi में आयोजित किया गया है। इसमें Ranchi के अलावा खूंटी व सिमडेगा के हज यात्री भी हिस्सा लेंगे। बता दें, राजधानी Ranchi के डोरंडा स्थित हज हाउस में आयोजित यह प्रशिक्षण शिविर सुबह नौ बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक चलेगा। इसके लिए अलग अलग प्रशिक्षक नियुक्त किए गए हैं। गिरिडीह में हनुमान मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा। गिरिडीह सदर प्रखंड के हरि सिंह राय डीह में सोमवार को श्री श्री 108 हनुमत मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा और यज्ञ को लेकर भव्य कलश यात्रा निकाली गई। बता दें, यह कलश यात्रा हरि सिंह रायडीह से निकलकर उदनाबाद स्थित दुख हरणनाथ मंदिर पहुंची। यहां से कलश यात्रा में शामिल श्रद्धालु कलश में जल भरकर पैदल फिर हरि सिंह रायडीह मंदिर परिसर पहुंचे। इस दौरान पूरे रास्ते में जय श्री राम जय हनुमान के नारे से माहौल भक्तिमय हो गया। श्रद्धालुओं के चेहरे पर खुशी और उमंग दिखी। धन्यवाद।